Meri Shehzadi drama serial क्यों फ्लॉप हो रहा है? क्या दानिया सीएम बनेगी? दानिया शहरोज़ से डाइवोर्स क्यों नहीं ले लेती? शहरोज़ कैम और दानिया में से किसका इंतखाब करेगा? दानिया और डॉक्टर हसन का लव ट्रैक इतना स्लो क्यों है? Drama serial Meri Shehzadi episode 24 with episode 25 teaser. Next episode के प्रोमो में हम देखते हैं कि अवामी दबाव या पार्टी हेड के प्रेशर की वजह से शाहीना को सीएमशिप छोड़नी पड़ती है। अब अवाम क्यों खिलाफ हुई और पार्टी हेड भी? इसमें सिर्फ डॉक्टर हसन का बयान काफ़ी नहीं था, बल्कि दानिया की कोई प्रेस रिलीज या इंटरव्यू होना चाहिए था। दानिया का करेक्टर इतना पैसिव क्यों है जबकि स्टोरी उसके गिर्द ही रिवॉल्व करती है? दानिया को प्रेस रिलीज या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सबके सामने खुलकर शाहीना और शहरोज़ को अपनी बीमारी का जिम्मेदार ठहराना चाहिए था। नैनी को पेश करती या जॉब से निकालती मिनिमम। यही वजह है कि drama अपना कोई इम्पैक्ट जनरेट नहीं कर पा रहा, क्योंकि मेन लीड सोई सूरत है। बस हमें एक स्टेटमेंट दे दी जाती है कि वो ये सब कर चुकी है, जबकि करते हुए कुछ भी नहीं दिखाते। अब इस तरह सोते सोते किसी दिन दानिया सीएम भी बन जाएगी। हम आपको अपने फुल स्टोरी रिव्यू में बता चुके हैं कि दानिया अपने ससुराल के खिलाफ इलेक्शन लड़ेगी और जीतेगी भी, तो यकीनन ऐसा ही होगा। और ये वो मौका होगा जब शाहीना दानिया पर जान का हमला करवाएगी। देखते हैं कि हमला कामयाब होता है या नहीं। रोज़ ऑफ कोर्स कैम का इंतखाब करेगा, जो वो अपनी माँ से कह रहा है कि ख़ानदानी बीवी भी गई, कुर्सी भी, कैम भी, बेटा भी। तो शहरोज़ की आंखें खुल चुकी हैं। ख़ानदानी बीवी और कुर्सी से तो उसे कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन कैम से तो मोहब्बत है। कैम धक्के दे या फिर थप्पड़ मारे, वो तो कैम के पीछे जाएगा ही अमेरिका। हमारा सवाल तो ये है कि दानिया आखिर डाइवोर्स क्यों नहीं ले लेती शहरोज़ से? दानिया को जो दूध का धुला सती सावित्री साबित किया जा रहा है इस ड्रामे का, इस चीज़ ने सत्यानाश कर दिया है। इस करेक्टर को प्रोग्रेसिव होना चाहिए था, जैसा कि डायना थी। अब दानिया का थोड़ा थोड़ा झुकाव दिखाया जा रहा है डॉक्टर हसन के लिए, लेकिन ये ट्रैक बहुत स्लो जा रहा है। अब तक एक प्रॉपर लव रिलेशन बन चुका होना चाहिए था, या एटलीस्ट लव नहीं था तो दोस्ती तो हो जाती।
लेकिन हमारी पाक दामन हीरोइन अब तक शहरोज़ के नाम पर बैठी है। ऊपर से हर वक्त सफ़ेद कपड़े पहन लेती है और उनको पहन पहन के हमें कर रही है बहुत ज़्यादा बोर। दानिया को कलरफुल कपड़े क्यों नहीं पहनाए जाते? वो सीन बहुत खूबसूरत लगा जब जज साहब ने अदालत में मेडिकल सर्टिफिकेट को रिजेक्ट कर दिया और ये कहा कि डॉक्टर हसन का तो ऑलरेडी दानिया के साथ अफेयर चल रहा है, इसलिए ये मेडिकल सर्टिफिकेट काबिल कबूल नहीं है। मींस अच्छे सीन्स और अच्छे कैरेक्टर्स मौजूद हैं ड्रामे में, लेकिन ड्रामे की हीरोइन क्योंकि बहुत पैसिव है, वीक करेक्टराइजेशन जो उसका करेक्टर लिखा गया, वीक डायरेक्शंस, ये सब कुछ इस ड्रामे को फ्लॉप बना रहे हैं। अगर main characters well written well played हों तो बहुत हिट हो सकता था ये drama. और हाँ, एंड पर याद आया कि एक टिड्डे से पिद्दे से कार्ड के ऊपर इतनी लंबी नज़म डॉक्टर हसन ने कैसे लिख कर दे दी दानिया को, जो कि दानिया ने पढ़ी थी। It's really not possible. आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल भी सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं दोबारा।